तो सबसे पहले हम रादारानी का कराएंगे जनम तो मैंने लिया यह कमल का फूल तो मैंने इनको कमल के फूल में बिठा दिया है और अपनी बड़ी वाली रादारानी का भी इसनार कराएंगे मतलब तीनों जो रादारानी है मेरे पास सभी का मैं अभी शेक कराऊंगी छोटी वाली रादारानी को कमल में लिठा दिया था मैंने इनको 20-25 मिनट के लिए कमल के फूल में लिठा दिया था क्यूंकि हमारी रादारानी कमल के फूल से ही परकट हुई थी तो इसलिए मैंने कमल का फूल लियाई थी मैं कल एक दिन पहले लियाई थी तो मैंने इनको लिटा दिया था कमल के फूल में और राधा रानी का हमने जनम करा दिया है कमल के फूल से तो अब करा लेते हैं अभी शेक तो चलते हैं फिर अभी शेक कराते हैं राधा रानी का तो वक्तो ये मैंने ले लिया है पंचमरत ये मैंने एक साथ ही बना लिया है बड़े बरतन में क्योंकि मैं तीनो राधा रानी को कराऊंगी और इसमें लड़ू को पाल जी को भी कराऊंगी वीडियो मैं सिर्फ रादारानी की दिखा रही हूं लड़ू गॉपाल जी की नहीं दिखाऊंगी मैं अभी शेक की तो चलते हैं फिर इस नान करा लेते हैं तो अभी शेक करा देंगे पहले हम बड़ी राधरानी का और जो आपको मंतर आते हैं वो आप मंतर करते रहें हमारी राधरानी के बास्ते बादा है और ये जो पंचम्रत है इसको हम पहले अलग बरतन में निकालेंगे क्योंकि इसको हम सभी घ्रैन करेंगे क्योंकि ये परशाद बन चुका है और उसके बाद हम इनको सुद्डजल से स्नान कराएंगे वो रही अगलती होंगे तो उसके बाद मैं कराऊंगी सुद्ध जल से इसनान और हलके हलके आतों से अब हम मसाज कर देंगे तो मैं हलके हलके आतों से कर दूँगी मसाज और फिर मैं कराऊंगी इने जल से इसनान और ये निकाल लेते हैं मलग बड़तन में पहले करा देंगे साफ जल से इस्तान थोड़ा सक गुलाब की पत्तियों से हम ये धई मसाज कर देंगे मतलब कि धरी साफ कर देंगे गुलाब की पत्तियों से और इनके भी में कपड़े उतारके और अच्छे से स्नान करा दूँगी अब मैं पहले इनके कपड़े, कपड़े उतार के स्नान करा देते हूं, फिर आपको दिखाती हूं इनके चहरे की चमक, मैंने सबी को वस्तर पेना दिये हैं, अब मैं सबको तिलक लगा दूँगी, तो चंतर को तिलक लगा देंगे सबी को, और अब भी मैंने हलकी सी ड्रेस पर नाई है इनकी शेंगार की वीडियों दूसरी आईगी और अब हम कर लेंगे आरती क्योंकि ये सुभे की पूजा है जो हमें सुभे करनी है इनका भी शेक करने के बाद तो मैंने अपनी थाली तैयार कर लिए आर्थी की तो मैंने आर्थी कर लिए अब आर्थी देदूंगी सभी को चारों बच्चों को तो भफ्तों हमें सुभह ऐसे पूजा करनी है ब्रह्मूरत में और इस वीडियो को मैं ही पे एंड करूँगी जो दूसरी वीडियो आएगी इनकी शिंगार के आएगी पूजा की भी आएगी वीडियो तो अगर आपको इनकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शे कि इचना